क्या दोस्तों आपके बाल बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा पतले होते जा रहे हैं, स्कैल्प नज़र आने लगी है, बाल थिन हो रहे हैं। आप भी चाहते हो आपके बाल खूबसूरत दिखें, वापस से घने हो जाएं, बालों की ग्रोथ बढ़ जाए, बालों की रीग्रोथ हो जाए, जो बाल गिर गए हैं वो वापस से उग जाएं, खूबसूरत लगे बाल। क्या आप भी यही चाहते हो? तो इसके लिए आज की वीडियो आपको पूरी देखनी पड़ेगी। आज मैं आपको एक ऐसी नेचुरल होम रेमेडी बनाना बताऊंगी जिसमें आपको अदरक को इस्तेमाल करना है लौंग के साथ। कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे इसको लगाना है, कैसे बनाना है, कितने दिन तक के लिए आप इसको स्टोर कर सकते हो, सारी चीज़ें जानने के लिए वीडियो पूरी देखना, स्किप मत करना। और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे, जिससे वो भी इसका फ़ायदा ले सकें, क्योंकि इसका रिजल्ट बहुत ही बहुत ही अच्छा मिलता है कि सारी प्रॉब्लम का बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन भी है। होम रेमेडी बनाने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए Ginger यानी कि अदरक। इसको अच्छे तरीके से वॉश कर लीजिए। इतने सारे अदरक की ज़रूरत नहीं है, इसको हम काट लेंगे। लगभग एक दो इंच का टुकड़ा आपको अदरक का लेना है, अच्छे तरीके से धुला हुआ होना चाहिए। फिर इसको आप ग्रेट करोगे, कद्दूकस करोगे। दोस्तों Ayurveda में भी माना गया है कि अदरक को यूज़ करने से hair growth होती है, क्योंकि अदरक में मैग्नीशियम, फास्फोरस, पोटेशियम और ऐसे एसेंशियल vitamins, minerals पाए जाते हैं जो कि हमारे scalp का ब्लड फ्लो बढ़ाते हैं, स्टिमुलेट करते हैं, बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में मदद करते हैं। साथ ही अगर हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम है, आपको बाल झड़ रहे हैं, तो ये उसे रोकता है, क्योंकि Ginger यानी अदरक में बहुत अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स के साथ साथ fatty acids भी पाए जाते हैं जो बालों का झड़ना रोकते हैं, बालों का पतला होना ठीक करते हैं, बालों को वापस से घना बनाने में मदद करते हैं। साथ ही अदरक के इस्तेमाल से आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम है वो भी दूर हो जाती है। तो अदरक को मैंने ग्रेट कर लिया है, कद्दूकस कर लिया है। अब इसको आप बहुत ही संभाल के एक छोटी सी कटोरी में ट्रांसफ़र कर लीजिए, इसका जूस निकलना नहीं चाहिए। अब आते हैं दूसरे इंग्रेडिएंट पे। दूसरा इंग्रेडिएंट है Cloves यानी कि लौंग, जिसको हम चाय में भी इस्तेमाल करते हैं, चावल में भी इस्तेमाल करते हैं। वही लौंग आपको चाहिए। दस से बारह लौंग आप ले लेंगे। दोस्तों इस होम रेमेडी को बनाते टाइम रेशो का ध्यान रखना है, ज़्यादा अदरक या ज़्यादा लौंग नहीं डाल लेनी है। तो इसीलिए मैं आपको दिखा रही हूँ दोबारा से, लगभग दो चम्मच घिसा हुआ कद्दूकस किया हुआ अदरक लेना है और दस से बारह सिर्फ लौंग लेनी है। अब आगे देखिए क्या करना है। फिर आप एक कटोरी में मेजर करेंगे एक कटोरी नारियल तेल, कोकोनट ऑयल लेंगे।
इसके बाद इसमें आप दूसरा ऑयल भी डाल लेंगे, दो चम्मच कैस्टर ऑयल यानी अरंडी का तेल, और इसको कर लीजिए मिक्स। अब क्या करना है आपको, अब आप कोई पैन या छोटी कढ़ाई हो आपके पास वो ले लीजिए जिसका बेस भारी हो। मैं ये ले रही हूँ, मैं इसमें हमेशा होम रेमेडी तैयार करती हूँ। छोटी सी कढ़ाई मैंने ली हुई है, इसमें इस तेल को डाल देंगे हम और फिर इन दोनों इंग्रेडिएंट को डाल देंगे। तो चारों चीज़ें जो हमने डाली हैं नाप के डालनी है बिल्कुल, तभी आपको ये होम रेमेडी फ़ायदा करेगी, ठीक से बनेगी। अब आप एक चम्मच ले लीजिए और अच्छी तरीके से Ginger को दबाइए इसमें और मिक्स करिए, जिससे कि जो जूस है वो तेल में आ जाए। अभी ये होम रेमेडी तैयार नहीं हुई है। अब आप इसको उठाकर फ्लेम पे रख देंगे यानी गैस पे रख देंगे। लो फ्लेम पे इसको आपको सिर्फ एक बार बॉईल करना है। एक दो मिनट में ही ये बॉईल होने लगेगा, जैसा आप देख रहे हो। इस तरीके के आपको इसमें झाग से दिखेंगे, बबल से दिखेंगे वाइट कलर के, और ये ऊपर आने लगेगा। चलाते रहिएगा चम्मच से, जिससे कि अदरक और ऑयल आपका जले नहीं। इसीलिए मैंने बोला लो फ्लेम पे करना है ये। और जैसे ही ये इस तरीके का आपका ऊपर आने लगे ऑयल, गैस को तुरंत बंद कर दीजिए और चलाते रहिए चलाते रहिए। फिर ये सेटल डाउन हो जाएगा और फिर इसको आपको ऐसे ही ढक देना है और ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है। सुबह जब आप देखोगे ये ऑयल भी ठंडा हो जाएगा और सारे इंग्रेडिएंट्स की प्रॉपर्टी इसमें आपकी ऑयल में आ जाएगी। अब आप एक कटोरी लेंगे और एक छलनी लेंगे और इसको छान लेंगे। छानने के बाद थोड़ा सा प्रेस कर लीजिए, जिससे कि Ginger में जो भी ऑयल है वो आपके इस कटोरी में आ जाए, वेस्ट ना हो। बस ये ऑयल आपका बनके हो जाएगा तैयार, जो कि आपके Hair growth के लिए, हेयर रीग्रोथ के लिए, हेयर थिनिंग के लिए, हेयर फॉल को प्रिवेंट करने के लिए, बंद करने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इस ऑयल को आप जब स्मेल करोगे, इसमें से आपको लौंग की, Ginger, अदरक की स्मेल आएगी, क्योंकि इसमें सारी प्रॉपर्टीज़ आ चुकी हैं ऑयल के अंदर इन दोनों इंग्रेडिएंट की। और ये दोनों इंग्रेडिएंट जब मिल के साथ में काम करते हैं, यानी जब हम इनको अप्लाई करेंगे अपने बालों पे, तो बहुत ही बहुत ही अच्छा रिजल्ट देंगे। लगाने का तरीका भी बहुत ज़्यादा आसान है। कॉटन ले लो या अपनी उंगलियों की हेल्प से अपने scalp पे इस ऑयल को लगाओ। पूरी scalp पे लगाने के बाद कम से कम 2-3 मिनट तक हल्के हाथों से मसाज करो, जिससे अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाए scalp में। बालों की लेंथ में भी लगा लो। ओवरनाइट के लिए इसको छोड़ दो। हफ्ते में कम से कम 2 बार इस ऑयल को लगाओ। और विंटर सीज़न स्टार्ट होने वाला है, ये विंटर के लिए बेस्ट ऑयल है।
बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। तो देर किस बात की है, इसको बनाओ, इस्तेमाल करना स्टार्ट करो और इसको स्टोर करके भी रख सकते हो एक दो महीने तक के लिए, ये ख़राब भी नहीं होता है। तो जल्दी से बनाना, मुझे कमेंट करके बताना कौन-कौन बना रहा है, यूज़ कर रहा है, और लाइक कर देना इस वीडियो को, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे, जिससे वो भी इसका फ़ायदा ले सके। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना अगर नहीं किया है। तो मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.